नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टॉप 25 परमुख खबर जानते हैं अपनी मायंग के समर्थन में लिखी पत्र प्राप्त किया सबी विधायों को और सांसुदों का समर्थन पत्र प्राप्त किया रहा है इस अभियान के नवे दिन जार्खन के दिस्वम गुरू सर राई सवसांसर सिवु सुरेन ने चात्रों की मान को जाज बताते हुए समर्थन पत्र दिया बता दे जेस एस्यू के आंद्रणकारी चात सिवु सुरें ने सपनों के जार्खन निर्मान के लिए संहर्ष करने पर कहा है कि मेरा असिरवाद और सवयोग उनके साथ है। बता दे परदेश के उतर पच्मी हिस्से यानि पलामू, गढ़वा, लातियार, कोडर्मा, चत्रा और लोहतग्या जिले में लू की सिती देखी जाएगी। चल सकती है। रगुबर सरकार में बनी नियोजर निति को कोट में चैलेंज किया गया था। मामला सुप्रीम कोट में गया था। सुप्रीम कोट के आदेश के बाद इनकी नियुक्ति के रास्ता साफ हुआ। और आज सभी को नियुक्ति पत्र मिला। इसकोट सिक्षों को बढ़ाई देते हैं उनके उजोल भविस्की कामना की साथी सरोष नियाले के प्रती बीचे अभालव्यक्त करते हुए कहा। अगर नियाला का हस्त छेप नहीं हुआ होता तो इन सिक्षों की नियुक्ति संभाव नहीं हो पाती। समारोख करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा है कि मुख्य मंत्री को बताना चाहते हैं कि नियुक्तिया पाप नहीं बलिक पुने का कारे होती है। आज जब हेमन सरकार को सरुष्ट नहीं आले कि आदेश के आगे विवस होकर है इसको सिक्षों के नियुक्ति पत्र बातना पड़ा है। इन नियुक्तियों को रोकने के लिए हमन सरकार ने क्या क्या पपंच किया है। इस दोरान किसी मंत्री ने भारत सरकार के क्रिसी सचिव से कहा है कि वर्स 2022 खरीब मौसम में कम वर्सा यहम अल्प फसल अक्षादन के कारान राज्ये के 22 जीलों के 226 पर खंडों को सुखागर स्खोशित किया गया था। इसके लिए राज सरकार ने गिरिख करा एवं आपदा प्रवंधन विभाग के माध्यम से 96,82.59 क्रोर रूपए की साहता राज से उपलब्द कराने का अनुरोद केंद्र सरकार से किया। किसी मंत्री ने आगरा किया है कि इसे लेकर आपदा विभाग से समनों असापित करते हुए यह राजी राजे के किसानों को दी जाए तो सुखे का दन से झेल रहे किसानों के लिए बड़ी रहात होगी। जून से महंगी हो सकती है बिजली राजे में अगले माह से बिजली दर में बढ़ोतरी के असार है या मामूली बढ़ोतरी होगी जो 25 से 30 पैसे प्रते उनुर्ट तक हो सकती है। घरेलू उभोकताओ पर फिलहाज ज्यादा भार देने की जूना नहीं है लेकिन कमर्सियल कनेक्शन के बिजली दर में मामूली बढ़ोतरी की जा सकती है। देने के लिए दर में बढ़ोतरी नहीं की गई बिजली दर पिछले तीन वर्सों से नहीं बढ़ी है। चास यार और पदो पर नियुक्ती के रहता साप हो जाएगा। इसमें प्रथम चरण में सहायक आचार्य के लवग 25 यार पदो पर होने वारी नियुक्ती भी सामिल है। सरकार ने पुर में नियोजान निती में राज जिक के सेक्षिनिक संस्थानों मैट्रिक या मिटर मिडेट उतीन होना अनिवार किया था। अरक्षित स्रेहनी के अभियारतियों को इसे छुट दी गए थी। तिरितिय स्रेहनी के सभी पदों से सम्वांदित नियुक्ती निमावली में यह प्रविधान सामिलित किया था। मवासियों से भरे दो पीक अप वहन जब्त तीन तसकर गिरपतार। जार्खन के लोहर दग्गा जिले की कुड़ू थाना पुलिस ने मवसित तसकरी के मावले में करवाई की है। राष्ट पती द्रोपती मुर्मु के रांची दौरे को लेकर सुरक्षा के पोखता इंतजाम। राष्ट पती द्रोपती मुर्मु के रांची दौरे को लेकर की गए त्यारी की समिक्षा बैठाक उपायुक्त राहुल कुमार सीनहा के द्यक्ष्टा में समनाले इसीत उपायुक्त सभागार में की गई। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि दौरे के दौरान सुरक्षा के पुक्ता ब्यवक्ष्टा होनी चाहिए। आपको बता दें कि 24 से 26 माई तक राष्ट पती जार्खन दोरे पराएंगी जार्खन के जन जाती है समोह के बिकास के लिए हाई लेवल कमिटी बनाए सरकार बंदू तिर्की जार्खन के पुरो मंत्री और कंगरिस के करेकारी अध्यक्स बंदू तिर्की ने कहा है कि जार्खन अस्थापना के 22 साल बाद भी अधिकतर जन जाती समोह का उप्यक्षित अभाव ग्रस्त और सरकार की कलनकारी योजिनाओं से बंचित रहना गंभीर चिंता की बात है अभी बर्तमान में अनुशुचित जन जाती की सुची में 32 जातिया सुची बद है लेकिन उन सभी के संतुलीत अपेक्षित और योजिनाओं बद विकास के लिए राज सरकार को नए सीले से अपनी योजिनाओं त्यार करनी चाहिए शिक्षकों से बोले सीम हमन्त ऐसा पुरस्कार देंगे कि आप कभी सोच नहीं सकते जारखन में असे उत्कृष विद्यालों के सुभारम के बाद हजारों सिक्षकों की बाहली हुई है शुक्रवार को सभी नवन्यूक सिक्षकों को सियम हमान्सुरे नवन्यूक की पत्र सोपा इस दोरान मुख्य मंत्री ने कई अहम एलान किया है जिसमें से एक है कि राज के सभी स्कूलों की ग्रेडिंग होगी फिर अवल इस स्कूलों के सिख्षकों को प्रोस्कृत किया जाएगा वही नौन यूग सिख्षकों को सुभकवनाय देते हैं मुख्य मंत्री हमसुरे ने कहा है कि मैंने जारखन में 80 उत्कृष्ष भी द्याले बनवाए आगे चलकर राज में 5000 साधिक उत्कृष्ष भी द्याले होंगे लेकिन इन उत्कृष्ष भी द्यालों को उत्कृष्ष भनाय रखना सिख्षकों की जिमेदारी है CM हिमन सुरे ने कहा है कि आने वाले समय में राज्य के सभी स्कूलों की ग्रेडिंग होगी जिसके बाद टॉप थ्री में आने वाले स्कूलों के सिस्कों को पुरस्कृत किया जाएगा हलाकि क्या पुरस्कार दिया जाएगा अभी इसका जिक्र नहीं किया गया लेकिन इतना इसारा जरूर किया गया है कि यह पुरसकार काफी बड़ा होगा भुकारो के होनहे गाउ में 20 को आनी थी बरात और 29 माई को घर में अगजनी से सभी समान जल कर राख बुकारो जिला अंतरगत गोमिया परखंड के महुआ टान थाना छेत्र इस्थीत होनहे गाउ में मोहन महतो के घर में आग लग गई आग इतनी तेज थी कि घर में रखे सभी समान जल कर राख हो गई सनिवार 20 माई 2023 को उसकी पुत्री की साधी को लेकर बरात आने वाली थी लेकिन इससे पहले इस घर में सबको जग जोर दिया बताया गया है कि कंडेर पंचायत इस्थीत होनहे गाउन निवासी मोहन महतो की पुत्री की साधी को लेकर लगन रस्म की अडायगी की गई रात में सभी अती थी और ग्रामी सवारों में सामिल होने के बाद अपने अपने घर चले गए सुक्रवार की सुबा घर के एक सदसे ने चाय पीने के लिए चुला जलाया इसी बीच गस सिलेंडर गस लीक होने के कारण घर में आग लग गई पी एलेफाई सुप्रीमो ने भाजपा नेता से रंगदारी मांगी 10-117 की डिमांड उगरवादी संगटन पी एलेफाई के सुप्रीमो दिनेस गोप ने रांची के एक भाजपा नेता से रंगदारी के रूप में 10-117 राइफल की मांगी है भाजपा के रांची जीला के महमंत्री बलराम सिंग को दिनेश गोप ने 18 माई को फोन कर 117 राइफल की मांग की मामले को लेकर भाजपा नेताने रांची के गोंदा थाना में फाय अर्दाज कराई है बता देवगरवादी संगठन पीले फाय का सुप्रीमो दिनेश गोप न रांची में बाम दलो की सभी पार्टिया का हुआ सन्यूत कन्वेंशन राइधानी में सभी लिफ्ट पार्टियों का जुटान हुआ है जहां सभी ने देश के भारतिया जनता पार्टि को हटाने के लिए एक जुट होकर आंदोलन करने का निनलिया दोज़ार चुबिस लो रांची में बाम दलो की सभी पार्टियों के द्वारा एक सन्यूत कन्वेंशन किया गया जिसमें वाम पार्टियों के सभी नेता सामिल हुए बता दे कन्वेंशन में मवजूद CPI के नेता और पूर्व सांसत भोनेस्वर में हत्ता ने कहा है कि वर्ष 2024 के चुना को लेकर जारकन में सभी विपक्षी पाठे एक जूट होकर भाजपा को प्रास्त करने का काम करेंगी मोबाइल भेटनरी एम्बूलेंस के लिए क्रिसी मंत्री ने केंद्र से मांगा हिस्सा जारकन के किरिसी एवां पशुपालन मंत्री बादल पत्र लेक ने प्रस्तावीत मोबाइल भेटनरी एम्बूलेंस के संचालन के लिए केंद्र से अपना हिस्सा जल्द से जल्द निर्गत करने का मांग की है ताकि भेटनरी एम्बूलेंस सेवा सुरू किया सके बता देखी जार्खन में पसुधान के स्वास्त की रक्षा के लिए 236 मोबाइल वेटनरी एम्बूलेंस चलाने की योजना है केंद्र की सरकार के स्वयोग से इस योजना का संचालन होना है इसलिए जार्खन की किरिसी एवां पसुपालन मंत्री बादल पत्रलेक ने दिल्ली में भारत सरकार के पसुपालन एवां डेरी विभा की सचीव अलका उपाध्याय के साथ बाचित के दुरान एमांग की किरिसी मंत्री बादल पत्रले की सी भवान नाई दिली में जार्कन में चल रहे केंद्री ये और केंद्रे प्रायोजीत किरिसी पसुपाली की जोई नाव से सम्मंद में चर्चा कर रहे थे बीज घोटाला मामले में मंत्री सत्यानद ने खुद की बहस बीज घोटाला मामले में बरतमान में स्रम मंत्री और ततकाली किरिस्थी मंत्री सत्यानद भोकता के डिश्चार्ज पिटिशन पर सुक्रवार को ACB की बीसेस अदालत में सुनवाई हुई अदालत में उपस्थित होकर मंत्री सत्याम्द भुक्ता ने खुद बहस की और अपने उपर लगे आरोब को बेवुनियाद बताते हुए खुद को निर्दोस बताया मंत्री सत्याम्द भुक्ता ने कहा है कि मंत्री होने के नाते उनके द्वारा आदेश दिया गया था कि नाव की समिक्षा क्रिशी सची ने पताइदिकारियों को क्रिशी पसुपरानेवं साकारिता विभाग वित्य वर्स 2022 तेस्की योजनाव को हर हाल में 15 जुन तक पुरा करने का निर्देश दिया विभागी है समीक्षा बैठा के दुरान क्रिशी सची ने चेतावनी भरे रहा है कि हर हाल में इस वित्य वर्स 2023 के लिए तलाब डिप बोरिंग और अने वेनाव की स्विक्रिती 31 मजी तक सुनिशीत करें नेपाल हाउस मंत्राले स्थीत विकास आयूक्त करेल सभागार में सभी जिले के आई क्रिसी पताधिकारी जिल्ला उद्यान पताधिकारी और जिल्ला स्वाइल कंजर्वेट्टि पताधिकारी के साथ विभागये समीक्षां बैठक कर रहे थे। अपनी ही सरकार के खिलाप सत्यागरह पर बैठेंगे जार्खन कॉंग्रेस के कारेकारी अध्यक्ष जार्खन में कॉंग्रेस के कारेकारी अध्यक्ष अपनी ही सरकार के खिलाप आंदोलन करने वाले हैं उन्होंने इसकी चेतावनी दे दिया है मामला मॉब लिंचिंग भी धहयक से जुड़ा है दरसल राजे में जार्खन मुक्ति मोर चार अश्टिय जनता दल और कॉंग्रेस की गटवंदन वाली सरकार चल रही है बावजूद इसके कॉंग्रेस के करकारी अध्यक सहजाद अनवर ने अपनी ही सरकार के खिलाप बापू परतीमा के सामने सत्यागरा सुरू करने की जितावनी दी है सहजादा अनवर ने कहा है कि अगर सरकार मॉब लिंचिंग भी दहय को जल्द ही कानून का दर्जा देने की पहल सुरू नहीं करती तो 15 दिन बाद रांची के मुराबादी सित बापू परतीमा के सामने वेधारना पलसन करेंगे जम सेथपूर में नहीं ठम रहा हा Хाथियों का उत्पाथ जारखन के चांडल परखंड छेतर में इन दीनो जंगली हाथियों का उत्पाथ थमने का नाम नहीं ले रहा है आई दिन हाथी किसी ने किसी गामेखोस का रुपात मचाते हुए मकान छतिगरस्ट कर रहे हैं बुद्धवार की रात कुरली में मकानों को तोड़ने के बाद जंगली हाथियों का दल गुरुवार की रात नरगाड डीह पहुँचा और सीवचरन मरांडी के मकान को तोड़ दिया वहीं मकान के अंदर रखे तीन बोले धान भी चटक गये इस दूरान इट से दबकर सीवचरन मरांडी के साथ मुर्गा मुर्गी की भी महत हो गई इधार हाथियों के बचने के लिए सीवचरन मरांडी वा उसकी पत्नी गुरुवारी मरांडी के घर में दिवार की ओर दबक कर बठ गए सराय के लामें बजरपात से किसोर की मौत पेड़ में लगी आग सराय के लामें सुक्रवार की दोफर करीब एक वए तेज अवाज के साथ दो अस्ठानों पर बजरपात हुआ जिसे एक की सोर की मौत हो गई और एक फीपल का 25 साल प्याण जल गया बजरपात की तेज अवाज के कारण चेतर की बिली कात दी गई और लोगों ने अपने अपने मुबाइल फोन भी स्विच आप कर लिये बतादे सराय के लथाना अंतरगत भालू बासा गाव निवासी संदीप महतो की मौत सुक्रवार को आस्मानी बिली की चपेट में आने से हो गया है साधी से इंकार करने पर यूती से दरिंदगी पहनाई जूत्य चपल की माला जारखन के पलामू जिले के एक गाव में एक यूती को साधी से इंकार करना भारी पड़ गया है जहां पंचायत द्वारा आदिवासी समाज की एक योती के साथ बदसुलित की की गाई और उसका सिन मुनवा कर उसके गले में जुत्ते चपल पहना कर गाउं के चक्कर लगवाए इसके बाद जब उनका मन यहां भी नहीं भरा तो रात के समय जंगल में लेकर उसे छोड़ दिया वहीं इस केस पर अबराश्ट्रिय मनवाधिकार आयोग ने स्वता संग्यान लिया है साथ ही मामले में ज्हारखन के मुख सचीव और पूलिस महानिदेशक से चार सप्ता के अंदर जाच रिपोट मागी है किसोरी के घर से आगवा कर किया समोहिक दुसकर्म जारखन के पलामो जिले में एक किसोरी को घर से अगवा कर उसके साथ समोहिक दूसकर्म किया गया पिरिता ने गंभीर हालात में अपनी आप बित्ती परिजनों को सुनाई इसके बाद छो आरोपियों के खिलाप मामला दर्ज हुआ है यह पुरिवर्दात सहर के हुसाइनाबाद थाना छेतर के एक गाओ की है जहां 16 वर्षिये दलीत किसोरी को अगवा कर हवानियत को अंजाम दिया गया बताद इस घंटना के बाद किसोरी की स्थिती गंभीर है उसका इलाज में दिन नगर मेडिकल कोलेज आइन अस्पताल में चल रहा है इस मामले में किसोरी की माने छो यूकों के खिलाप हुसाइनाबाद थाना में प्रत्मी की दर्ज करवाई है जहारखन में कोरोना के बाद आई CBI और ED की महामारी जैसे ही जहारखन में हमारी सरकार बनी वैसे ही करीब दो साल तक हम कोरोना से संघर्स करते रहे लोगों को बचाने में लगे रहे इसके बाद धीरे-धीरे काम सुरू ही किया कि ED और CBI की इंटरी हो गई कोरोना के बाद दूसरी मां हमारी आ गई जहारखन के CM हमान सुरेन ने सुक्रवार को ये बाते कही उन्होंने 349 मादमिक सिस्को के न्यूक्ति पत्र सोपा बतादे रांची के खेल गाविसी टाना भगत इंडोर स्टेडियम में करकरम का उजन किया गया था CM हमान सुरेन ने कहा एक जहारखन खनीज समपता से भरपूर है यहां के खनीज से देश रोशन हो रहा है बड़ी कमपनिया संचालित हो रही है इसके बाजूद यह राज पिछड़ा है BJP मिशन 2024 अरजुन मुना ने बुथ कमिटी को मजबुत पर दिया जोड BJP के जीला अस्तरिय कार समिती के बैठाक खुटी में आयोजित हुई इस बैठाक में केंद्रिय मंत्री अरजुन मुना ने सिर्कत की इस मौके पर उन्होंने कहा एक BJP देश ही की बात करने वाली पार्टी है BJP ने हमेशा ही बुथ कमिटी को मजबुत बनाने पजोर दिया उन्होंने कहा है कि बुथ कमिटी ही पार्टी की सबसे महत्पोन इकाई है उन्होंने पार्टी करकताओ से केंद्र सरकार के उपलब्दियों को घर घर पहुचाने की अपील की है पांच लाख लोगों को नहीं मिला पाने रुका डैम से मिलने वाले छेतर में सुक्रवार को वाटर सप्लाई पूरी तरह से बाधित रही इसके चलते सहर के पांच लाख लोगों को पाने नहीं मिला गर्मी में निर्वाध आपूर्ती सुनेशित करने के लिए सुक्रवार की सुबा में पलांट के जल सोधन केंद्रे वाटर ट्रीटमेंट पलांट बुट्टी जलागार के सभी संप एवाम टंकी की साफ सफाई शुरू हुई यह काम सुबा आट बए से रात आट बए तक चलने की बात कही गई थी मगर अभी तक काम जारी है इसके कारण अब देर रात ही रुका पलांट से पानी क्या पूर्ती सुरू हो पाएगी अब सणिवार सुबा से वाटर सफ्लाई समाने हो सकती है बता दे रुका डिविजन के इए राधे स्याम रावी ने बताया है कि सणिवार सुबा से सवी छेतरी में पानी सप्लाई सुरू हो जाएगी धन्यवाद यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनलों के सब्सक्राइब कर बाल का बेल एक अंदवाए साथी साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों क अवासे दे थाइंक यू